Visa cancel hua hai ya nhi हुआ है, इसके बारे में अगर आप चेक करना चाहते हैं तो कैसे चेक करेंगे? बहुत बार ऐसा होता है कि लोग विदेश में रहते हैं, जैसे कि दुबई में रहते हैं और दुबई में रहते हैं और कंपनी उनको भेज देती है, लेकिन उनको ये नहीं पता रहता है कि हमारा visa cancel hua hai ya nhi हुआ है। इमिरेट्स आईडी जो रहता है तो इमिरेट्स आईडी वैलिड रहता है, एक साल भी टाइम था, छः महीना भी टाइम था। ऑनलाइन भी इमिरेट्स आईडी अगर चेक कर रहे हैं आप तो शो कर रहा है कि 2025 तक आपका इमिरेट्स आईडी वैलिड है, यानी कि इमिरेट्स आईडी शो कर रहा है कि आपका इमिरेट्स आईडी वैलिड है। लेकिन कैसे पता करेंगे कि आपका फाइल जो है वो कैंसिल्ड हुआ है या नहीं हुआ है? इसका मतलब होता है कि बहुत बार ऐसा हो रहा है कि लोग सोचते हैं कि हम दुबई फिर से चले जाएं, ठीक है, लेकिन उनको डर रहता है कि हमारा visa जो पहले वाला है वो कैंसिल हुआ है या नहीं हुआ है, visa लग जाएगा या नहीं लग जाएगा। तो इसके बारे में आज की वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं कि आप ऑनलाइन कैसे चेक करेंगे कि आपका जो visa है वो visa cancel hua hai ya nhi हुआ है, इमिरेट्स आईडी कब एक्सपायर हो रहा है। इमिरेट्स आईडी अगर वैलिड भी है उससे मैटर नहीं रखता है, जो आपका फाइल है वो फाइल cancel हुआ है या अभी भी एक्टिव है, इसके बारे में हम आज के वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं और आपको सिखाने वाले हैं कि किस तरीके से आप चेक करेंगे। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर आप लोग पहली बार होंगे तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके का इंफॉर्मेटिव वीडियो हमेशा हमारे यूट्यूब चैनल पे आता रहता है। तो सबसे पहले मेरे भाई आपको प्ले स्टोर से जा करके एक आईसीपी स्मार्ट सर्विस का एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। जो एप्लीकेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये एप्लीकेशन आपको अपने मोबाइल में इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आगे का प्रोसेस मैं मोबाइल पर जा कर के बताता हूँ।
प्ले स्टोर पर आने के बाद आप एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे, जिस एप्लीकेशन का नाम है U I I C P. U I I C P लिख करके जैसे सर्च करेंगे, मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है तो ओपन का ऑप्शन दे रहा है, आप इंस्टॉल करके इसको ओपन कीजिएगा। जैसे मेरे भाई इस एप्लीकेशन को आप ओपन करेंगे, एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से ओपन होगा। आपसे यहाँ पर email, email ID and password मांगेगा, आपको घबराना नहीं है, आपको कोई साइनिंग नहीं करना है, कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं करना है। नीचे देखेंगे पब्लिक सर्विसेज लिखा है, पब्लिक सर्विसेज वाले ऑप्शन पर आपको करना होगा क्लिक। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। ऊपर देखेंगे यहाँ पर फाइल वैलिडिटी का एक ऑप्शन दिखाई देगा, फाइल वैलिडिटी वाले ऑप्शन पर आप कर दीजिए क्लिक। जैसे फाइल वैलिडिटी वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद से आप यहाँ से अपना visa को भी वेरीफाई कर सकते हैं कि आपका visa cancelled हुआ है या नहीं हुआ है। आप अपने पासपोर्ट इंफॉर्मेशन से भी चेक कर सकते हैं, फाइल नंबर से भी चेक कर सकते हैं, इमिरेट्स आईडी से भी चेक कर सकते हैं। आपको क्या करना है, पासपोर्ट इंफॉर्मेशन से चेक करने के लिए passport number, passport expiry date, nationality देकर सर्च करना है।
लेकिन मेरे पास जो है फ़ाइल नंबर है, यानी यूनिफाइड नंबर है, तो हम क्या करेंगे, फ़ाइल नंबर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद से रेसिडेंसी वाले visa पर क्लिक करेंगे, रेसिडेंसी वाले visa पे, क्योंकि अगर आपने पाँच महीना छः महीना वहाँ पे रहा है तो रेसिडेंसी वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, क्योंकि आपका इमिरेट्स आईडी बन चुका होगा। तो आप visa वाले ऑप्शन पर नहीं, रेसिडेंसी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद से आप नीचे देखेंगे यूनिफाइड नंबर आपसे मांग रहा है, तो unified number, date of birth, nationality, ये सारे डिटेल्स आपको देना है। यूनिफाइड नंबर आपके visa के ऊपर रहता है, अगर नहीं रहता है तो पासपोर्ट इंफॉर्मेशन से चेक कर लीजिएगा, ठीक है। ये यूनिफाइड नंबर दीजिएगा, डेट ऑफ बर्थ अपना सेलेक्ट कीजिएगा, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है, जैसे कि ईयर, उसके बाद से डेट, उसके बाद से मंथ, ये सारे चीज़ आप ऑनलाइन सर्च कर लीजिएगा आपका डेट ऑफ बर्थ, ठीक है। और उसके बाद से नेशनलिटी को सेलेक्ट करना है, जैसे अगर आप इंडिया से हैं तो आप यहाँ से इंडिया सेलेक्ट कर लीजिए। इंडिया सेलेक्ट करने के बाद आप डायरेक्ट यहाँ से सर्च करेंगे। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मैंने पूरा डिटेल्स यहाँ पर डाल दिया है। उसके बाद से हम डायरेक्ट यहाँ पर सर्च वाले बटन पर क्लिक करेंगे। मेरे भाई जैसे हम सर्च वाले बटन पर क्लिक करेंगे उसके बाद से हमारे सामने पूरा इंफॉर्मेशन ओपन हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर देखिए I am not robot वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करने के बोल रहा है। अब बताइए इसको कि मोटरसाइकिल कौन सा है, तो मोटरसाइकिल वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए, फिर वेरीफाई कीजिए। ये सिक्योरिटी रीजन के लिए देता है। जैसे वेरीफाई करेंगे आपका डिटेल्स यहाँ पर ओपन हो जाएगा, आपका फाइल नंबर शो करेगा, आपका यूनिफाइड नंबर शो करेगा। नीचे आपको फाइल इंफॉर्मेशन का एक ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, तो फाइल इंफॉर्मेशन वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे फाइल इंफॉर्मेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर फाइल स्टेटस दिखाई दे देगा। यहाँ पर देखिए कैंसिल्ड है। कैंसिल्ड का मतलब है कि आपका फाइल कैंसिल हो चुका है, visa cancel हो चुका है। visa आपका कब एक्सपायर होने वाला था वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। यहाँ पर अगर एक्टिव शो करता तो आप समझ सकते हैं कि visa cancel नहीं हुआ है, एक्टिव शो नहीं करना चाहिए। यहाँ पर अगर कैंसिल्ड है तो आप कैंसिल हो चुके हैं, आप दोबारा दुबई में फिर जा सकते हैं। अब रहा बात कि बहुत लोग सोचते हैं कि हमारा इमिरेट्स आईडी तो है वो भाई अभी भी वैलिड है, तो इमिरेट्स आईडी से मतलब नहीं है, आपका जो फाइल का स्टेटस है वो कैंसिल्ड होना चाहिए। अगर कैंसिल्ड है तो आप इजीली जा सकते हैं, अगर कैंसिल्ड नहीं है तो आप नहीं जा सकते हैं। अगर आप अपना इमिरेट्स आईडी भी चेक करना चाहते हैं तो यहीं से चेक कर सकते हैं। इमिरेट्स आईडी नंबर देंगे, डेट ऑफ बर्थ देंगे, नेशनलिटी देंगे, उसके बाद से सर्च करेंगे। नेशनलिटी को सेलेक्ट करने के बाद तो आपका इमिरेट्स आईडी का डिटेल्स भी ओपन हो जाएगा, जहां पर आप देख सकते हैं कि आपका इमिरेट्स आईडी कितने तारीख तक वैलिड था। लेकिन उससे मतलब नहीं था, आपको ये देखना है कि आपका visa cancelled हुआ है या नहीं हुआ है। उम्मीद करते हैं मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching my video.